हेलो फ्रेंड, राधे राधे। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे अरबी के पत्ते की पकौड़ी, वो भी बहुत ही झटपट और कम तेल में आप बनाएँ। और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब का बटन दबाएँ, वीडियो की सारी नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचती रहेगी और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और ये देखिए हमारी अरबी के पत्ते की पकौड़ी बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही क्रंची हुई है। इसके लिए हमने बेसन मल ये भिगोया हुआ चावल है, रात को हमने भिगो दिया था। और ये है चने की दाल, इसको भी हमने रात भर भिगो दिया था। इसमें हमने बेसन का प्रयोग बिल्कुल नहीं किया है। अब इसे हम मिक्सर में पीसेंगे। इसमें हमने पहले भिगोया हुआ चावल डाल दिया है, पानी इसमें बहुत थोड़ा सा ही डालेंगे। और ये हमने चने की दाल डाल दी है, जिससे बेसन बनता है। बस चावल और दाल से हम बनाएँगे अरबी के पत्ते की पकौड़ी। और ये हमने चने की दाल डाल दी है और इसमें हमने हरी मिर्च डाल दी है, हरी मिर्च ज़्यादा डालें। और इसमें हम लहसुन डाल देंगे। आठ दस कलियाँ इसमें लहसुन के छील के हमने डाल दी हैं। अब इसे हमने अदरक का टुकड़ा एक डाल दिया है और इसे हम अब मिक्सर जार में पीस लेंगे। एकदम बारीक पेस्ट बनाना है और इसी तरह से टाइट डो रहना चाहिए, एकदम पतला नहीं रहना चाहिए। इस तरह से इसका लिक्विड एकदम थिक होना चाहिए और इसको हम एक बाउल में ट्रांसफ़र करेंगे और इसे हमने एक बाउल में निकाल दिया है। अब इसमें हम काला नमक डाल देंगे। स्वाद के अनुसार इसमें हमने काला नमक डाल दिया है। सफ़ेद नमक को आप सफ़ेद नमक डाल सकते हैं। और इसमें हमने जीरा डाल दिया है, थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल दिया है और ये सबको हम मिक्स करेंगे। फिर इसके बाद इसमें हमने चाट मसाला चाट मसाला नहीं है तो आम का अचार भी डाल सकते हैं, कोई भी खटाई इसमें डाल सकते हैं। और इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। इस तरह से, इस तरह से थिक एकदम रहना चाहिए इसका पेस्ट। इसमें ज़्यादा पानी डाल के बिल्कुल ना पीसें, नहीं तो अच्छा अरबी पत्ता कुरकुरे करारी नहीं बनेगा। और इसमें हमने चावल डाला है तो इससे और ही करारी हमारे पकौड़े बनेंगे। और इसमें हमने धनिया की पत्ती डाल दी है, इसे भी हमने मिक्स कर दिया है। अब इसमें हम, इसमें हमने सब कुछ मिक्स कर दिया है। और ये हमने अरबी का पत्ता ले लिया है, एक बड़ा सा पहले एक अरबी का पत्ता लेंगे और इसकी इस तरह से हम डंडियों को काट देंगे। पहले इस तरह से हल्का हल्का ऊपर का जो उभड़ा हुआ रहता है उसे हम निकाल देंगे। इस तरह से हमने सारी पत्ते की डंडियों को निकाल दिया है और हम जो हमने चावल और चने की दाल का जो पेस्ट बनाया था उस तरह से सारे पत्ते में अच्छे से लगा देंगे।
पूरे कोने कोने में इसको लगा देना है। फिर इसके बाद इसमें हमने दूसरे पत्ते रख देना है इस तरह से। इसी तरह से आप प्रक्रिया आठ दस पत्ते रख के आप ये प्रक्रिया कर सकती हैं। इस तरह से आप देख रहे हैं हमने सारे पत्ते पे बेसन लगा दिया है। चावल और चने की दाल का पेस्ट सारे पत्ते में लगा दिया है। आठ दस पत्ता लगा के इस तरह से हमने आठ दस पत्ते लगाए। फिर एक साइड से फोल्ड करें, फिर दूसरी साइड से फोल्ड करें, फिर एक साइड से उठा के इसे टाइट रोल करें। हमसे थोड़ा सा टाइट रोल नहीं होता है इसलिए, और आप इसे इसको टाइट रोल करें ताकि इसके पत्ते अच्छे से चिपक जाएं इसमें। और बेसन इस तरह से पत्ते पे लगा दीजिए ताकि पत्ते अच्छे से चिपक जाएं। और इस तरह से हमने इसे लगा दिया है। और इसे हम छोटे-छोटे पीसेस में काटेंगे। इस तरह से हमने छोटे-छोटे पीसेस में काट लिया है। अब हमने गैस पे कढ़ाई रख दी है और कढ़ाई हमारी गर्म हो गई है। इसको थोड़ा सा हल्के फ्लेम में रखना है पहले, नहीं तो हाई फ्लेम पे रहेंगे तो सारे खुल जाएंगे। तो हल्के फ्लेम पे रखेंगे और इस तरह से हम एक एक करके सारे पत्ते के पकौड़े को काट काट के तेल में डाल देंगे। आप इसे उबाल के भी खा सकते हैं और एक साइड से एक से दो मिनट के लिए सेके हल्के आंच में और इसे दूसरे सुनहरा होने तक दूसरे साइड में फिर पलट दें। ये बहुत ही कुरकुरा और लेयरदार एकदम पकौड़ा तैयार हो गया था और ये खाने में भी बहुत ही टेस्टी लग रहा था। आप इसको एक बार ज़रूर बनाएं और कमेंट में हमें बताइएगा कि ये कैसी बनी थी चने की दाल और चावल से अरबी के पत्ते के पकौड़े। अभी हमने सारे पलट दिए हैं। इसे भी हमने मीडियम फ्लेम पे उल्टे साइड में भी एक मिनट के लिए सेक लेना है। ऐसे इस तरह से सेकने से बहुत ही कुरकुरा होता है। और ये हमने सारे सेक लिए हैं। अब इसे हम एक एक करके निकाल देंगे। इस तरह से देखिए कितना अच्छा इसका कलर आया है और खाने में भी उतना ही टेस्टी है जैसे देखने में भी टेस्टी लग रहा है। अब हमने इसे एक एक करके सारे निकाल देना है और इसे एक प्लेट में सर्व कर देना है। आप इसे अपने फैमिली फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा और कमेंट में लिख के ज़रूर बताइएगा कि अरबी के पत्ते की पकौड़े बिना बेसन के आपने कैसे बनाए और कैसा लगा आपको खाने में। आप हमारे वीडियो देखते रहें, हम आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो लाते रहेंगे। धन्यवाद।